नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मैं मैक्स टू पर म्यूजिक एप के प्रॉब्लम को सॉल्फ कैसे कर सकते आज के इस वीडियो पर उसमें आपको इसी के रिगार्णिंग पर जो है सॉलूइशन बताने वाला हो ठीक है तो दोस्तों आपको पता होगा कि आपको जो है बाई डिफॉल्ट एक म्यूजिक एप मि करते है याड फिर आप उसमें कुछ भी गाना जो है प्ले नहीं कर पाते याड फिर गाणा जो है सर्च करते हैं नहीं मिलते हैं थिके किसी भी तरह का एरोर प्रॉब्लेम सो सकते तो इस वीडियो को आप पूरा जरू डेक लेना मैं आपको शो करके बताऊंगा आपको क्य क्या करना होगा कैसे प्रॉब्लेम को सॉल्फ करना है ठीक है तो वह सब मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हो अगर आपको प्रॉब्लेम सॉल्फ करना है तो वीडियो को पूरा जरू देख लेना वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखाई तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यह आप उनलाइन पेसा कमाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाके मिल जाएगा जाके आप चेकाउट कर सकते तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते और देखते हैं यहाँ पर कैसे हमें सॉल्फ करना है म्यूजिक एप के प्रॉब्लम को सबसे पहले दोस्तों आप एप को जो एक बार अपडेट करके देखें एप अपडेट करने के लिए दोस्तों आपको एप के अंदर पर जाना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ उपर जो आपको टीन लाइन ने दिखाई जा रहा है उपर में उसमें क्लिक करना है और सेटिंग पर जाना है और दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा अपडेट ऑटोमेटिक लिक आप्शन तो उसमें जाके दोस्तों आप जो तो जाएए आपने mobile के setting पर और scroll down करके apps को open करें और उसके बाद manage app manage app पर जाके दोस्तों आपको यह पर search करना है music तो यह रहा उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है आपको force stop करके ओके करना है उसके बाद clear data पर click करके clear all data करके ओके कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों आप जाईएगा पर्मिशन सेटिंग पर तो इस तोरेज पर्मिशन को एलाव कर देना है बस उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट वगरा कर ले और चेक करके लिखे यह problem solve हो चुका होगा ठीक है तो सिंपल सा मिटोटे फोलो कर लिजिए आपको कोई भी दिक्कत दुबारा से भी नहीं होगा और दोस्तो आज कल तो वेसे भी आपको बहुत सारे music application मिल जाएगा तो अगर दोस्तों यह आपलिकेशन काम नहीं भी करते तो आप प्ले स्टोर से जाके कुछ दूसरा जो है music application आप install कर सकते ठीक है जीओ सावण आपको मिल जाएगा उसके बाद विंक म्यूजिक है ठीक है Spotify भी आपको मिल जाएगा तो काफी सारा अप्लिकेशन से जिनको आप यूज़ कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो बोटो से बस इतना है Thanks for watching